Electrical 3rd semester के विद्यार्थियों के लिए 2021-22 के लिए एक बुक है जिसका नाम है Electrical Instrumentation and Measurement, जिसको आप लोग E.I.M बोलते हैं। इसका लेटेस्ट Syllabus क्या है जानिए, वीडियो के लास्ट तक बने रहें क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं क्या आपको पढ़ना है, किस बुक से पढ़ना है। चलिए देखते हैं। तो E.I.M सबसे पहले हमारा introduction to electrical measurement instrument, अर्थात परिचय क्या है, प्रस्तावना क्या है, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट जो मापते हैं हम, जो यंत्र नापते हैं उनके मेजरमेंट के बारे में प्रस्तावना क्या है। सबसे पहले मापन की जरूरत क्यों पड़ी है, इसमें किस प्रकार के यूज, अ, हम इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, इनके बारे में हम इसका कॉन्सेप्ट सीखेंगे, इनकी क्वांटिटी कौन सी राशियाँ होती हैं और किस प्रकार के इसमें एरर होते हैं, त्रुटियाँ होती हैं और हमारे कौन-कौन से टाइप के होते हैं, जैसे indicating type, integrating type, recording type instrument होते हैं। मापन के यंत्र भी तीन प्रकार के जो होते हैं उनके बारे में हमें इसमें अध्ययन करना है। और हमें तीन प्रकार की जो टॉर्क है, deflecting torque, controlling torque and damping torque, इसमें अभी हमें इसके बारे में सीखना है। दूसरा है हमारा अमीटर एंड वोल्ट मीटर, अर्थात मूविंग कॉइल और मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट। इसमें हमें क्या पढ़ना है, ammeter P permanent P M M C permanent magnetic moving coil, अर्थात एमीटर क्या होता है, वोल्ट मीटर क्या होता है, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है, कौन सा, अ, किस प्रकार का, अ, कौन सा मीटर हम कहाँ यूज करते हैं देखेंगे, इनकी कंस्ट्रक्शन देखेंगे, वर्किंग देखेंगे, और moving iron and moving coil instrument कौन से होते हैं, इनके मेरिट, डिमेरिट, इनके एरर्स के बारे में अर्थात त्रुटि के बारे में, और इनके अनुप्रयोग कहाँ करते हैं। अगला होता है वाट मीटर। वाट मीटर जहाँ से हमारी एनर्जी नापी जाती है, पावर नापा जाता है। एनर्जी मीटर, डायनामोमीटर टाइप कौन सा होता है, इसका प्रिंसिपल पढ़ना है, मेरिट्स पढ़ने हैं, और हमें डिजिटल वाट मीटर के बारे में पढ़ना है। वही आ गया जो हम बोल रहे थे, एनर्जी मीटर जो हमारे घरों में यूज होते हैं। इसमें हमें सिंगल फेज पढ़ना है बेटा, थ्री फेज पढ़ना है, और इसके बारे में एरर पढ़ने हैं, और इसमें हमें एक और पढ़ना है जिसका नाम है बेटा मैक्सिमम डिमांड इंडिकेटर, अर्थात तुम्हारे घर में कितनी डिमांड है, कितना पावर लेते हो, इसके बारे में पढ़ना है। कुछ मिसलिनियस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हैं, मिश्रित हैं, उनके बारे में देखेंगे। जैसे हो गया हमारा मेगर हो गया, टेस्टर हो गया, इसका रेजिस्टेंस कैसे नापते हैं, दोनों ही देखने हैं, एनालॉग और डिजिटल देखने हैं, मल्टीमीटर देखने हैं, फ्रिक्वेंसी मीटर देखने हैं, रीड टाइप देखना है, पावर फैक्टर मीटर देखना है, इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप देखना है, और सिंक्रोनोस्कोप बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कहाँ जरूरत पड़ती है, सब कुछ बताएंगे। फेज सीक्वेंस इंडिकेटर क्या होता है, टोंग टेस्टर क्या होता है, कहाँ यूज होता है, क्लैंप ऑन मीटर क्या होता है। इसी में आपका आता है इंस्ट्रूमेंटेशन ट्रांसफार्मर, कौन सा बेटा इंस्ट्रूमेंटेशन ट्रांसफार्मर है, करंट ट्रांसफार्मर और वोल्टेज पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, इसको अपन लोग धारा परिणामित और वोल्टेज ट्रांसफर बोलते हैं। इसके बाद है कुछ इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट भी इलेक्ट्रिकल में ही पढ़ेंगे, जैसे हो गया हमारा सी आर ओ बेटा, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, इसका ब्लॉक डायग्राम, इसके एप्लीकेशन, इसके विभिन्न प्रकार के हमें क्या पढ़ना है, कंट्रोल पढ़ने हैं, और डिजिटल मल्टीमीटर के बारे में पढ़ना है, डिजिटल मीटर क्या करता है इसका ब्लॉक डायग्राम पढ़ना है। और हमारे में सिर्फ छोटा सा एक एलसीआर मीटर है, इसमें हमें पढ़ना है, लेकिन हम इसके हिसाब से मतलब कंपटीशन में इनके अलावा ब्रिज बहुत आते हैं तो हम ब्रिज भी पढ़ाएंगे जो आपके बोल देंगे जिस Syllabus में नहीं है। Syllabus में केवल हमारा एलसीआर मीटर बचा है। पहले हमारे में बहुत सारे जो मीटर ब्रिज थे उनसे बहुत क्वेश्चन competition में अभी भी आते हैं, लेकिन हमारे Syllabus से हट गया, लेकिन फिर भी हम पढ़ाएंगे क्योंकि आपको competition भी हमें नैया पार लगानी है। अब पावर मेजरमेंट में टू वाट मीटर मेथड कौन सा होता है, बैलेंस अनबैलेंस क्या होता है, और थ्री वाट मीटर मेथड क्या होता है। ट्रांसड्यूसर पढ़ेंगे, एक प्रकार की एनर्जी को दूसरे प्रकार की एनर्जी में जो डिवाइस, अ, जो परिवर्तित करती है उसे ट्रांसड्यूसर कहते हैं। ट्रांसड्यूसर के टाइप पढ़ेंगे, सिंगल फेज थ्री फेज पढ़ेंगे, और कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेशर मेजरमेंट पढ़ेंगे, फ्लो मेजरमेंट अर्थात दाब का मापन और फ्लो मेजरमेंट पढ़ेंगे हम, लेवल मेजरमेंट पढ़ेंगे, डिप्लेसमेंट पढ़ेंगे, ये सब हमें पढ़ना है काय में। इसके बारे में पढ़ना है टेम्परेचर का मेजरमेंट अर्थात ताप का मापन। तो डिफरेंट टाइप ऑफ थर्मोमीटर कौन से होते हैं, रेजिस्टेंस थर्मोमीटर, डिटेक्टर क्या होता है, इनकी कंस्ट्रक्शन, फिर और सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा है वो है थर्मल इमेजन कैमरा क्या होता है। सबसे मेन जो चैप्टर है, सबसे लास्ट है बेटा, वो है स्मार्ट मीटरिंग सिस्टम। आजकल चोरी की घटनाएं बहुत होती हैं, तो एनर्जी मीटर में जो चोरी की घटना होती है उसको हम किससे दूर करते हैं, उस मेथड को बोलते हैं ए एम आई, अर्थात advance meter metering infrastructure, infrastructure A M I होता है। इसके फंक्शन, इसका साइबर सिक्योरिटी और इसका एडवांटेज क्या होता है, इसी में होती है A M R smart meter technology. बिल्कुल प्रैक्टिकली पढ़ेंगे, टेंशन ना लो, कैसे करते हैं, किस प्रकार से इसका यूज करते हैं, और एम आर आई क्या होती है, मीटर रीडिंग मेजरमेंट। तो इस प्रकार से हमें पढ़ना है। E I am कौन सा पढ़ना है, E I am किस बुक से पढ़ना है जी हम आपको बता दें, एशियन पब्लिशर्स की हमारी फाउंडर AS TECHNIC की पूजा यादव मैम की बुक से पढ़ना है आपको। विश्वास मानिए यही बुक हिंदी में है और इंग्लिश में सेम लैंग्वेज में है, बहुत सरल लैंग्वेज में दी गई है, हम भी इसी को रेफर करते हैं। और ए AS TECHNIC channel आपका फ्री चैनल है, आपका अपना फैमिली चैनल है, यहाँ कोई भी पैसा नहीं लगता है, हर गरीब विद्यार्थी यहाँ पढ़ता है। तो आपको अगर लाइव क्लास ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए तो हर ग्रुप में वीडियो को शेयर करो, क्योंकि हम देते हैं क्वालिटी एजुकेशन के साथ आपका विश्वास। तो बने रहिए लाइव क्लास के लिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। Thank you, bye bye.
Channel को सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें।